दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के 26 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग ध्यान से पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा और कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो रात में 9 बजे आती है only top study YouTube channel पर, तो आप इस वीडियो को रेगुलर देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, किस जीव की संख्या संसार में सर्वाधिक है? अगर आपको आंसर पता है पहले से तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, किस जीव की संख्या संसार में सर्वाधिक है। तो पहले क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मछली की, यानी कि बी सही आंसर रहेगा। पूरी वीडियो को देखिएगा, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हमने इस वीडियो में कवर किए हैं। दूसरा क्वेश्चन है, चना में कौन सा विटामिन पाया जाता है? चना में दोस्तों कौन सा विटामिन पाया जाता है? देखिए दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा विटामिन सी, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लॉर्ड कनिंग, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, दूरदर्शन में रंगीन प्रसारण किस वर्ष आरंभ हुआ? सही आंसर रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों 1982 में, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अकबर का जन्म कब हुआ था? अकबर का जन्म कब हुआ था? 15 अक्टूबर 1556 ईस्वी में। पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये में PDF आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मास्टर PDF का लिंक अवेलेबल है। आप हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी इस PDF के लिए बारकोड ले सकते हैं। सारे सब्जेक्ट मिलेंगे पूरी लाइफ टाइम के लिए, कितनी बार भी आप पढ़ सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की नगरीय जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों 28%, यानी कि सी सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर है। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर है। देखिए सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अप्सरा, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा।
आठवां क्वेश्चन है, हड्डियों में फास्फोरस कितनी प्रतिशत होती है? हड्डियों में फास्फोरस कितना प्रतिशत होता है? सही आंसर रहेगा आठ प्रतिशत, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। नौवां क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य को पोलो खेल का उद्गम माना जाता है? किस भारतीय राज्य को पोलो खेल का उद्गम माना जाता है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मणिपुर, यानी कि डी सही आंसर रहेगा। दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आ, कोयले की सर्वोत्तम किस्म है? सही आंसर रहेगा एंथ्रोसाइट, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, पृथ्वी तल के कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 29.2 परसेंट, यानी कि ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, चाय पीने से कौन सी बीमारी होती है? सही आंसर रहेगा दोस्तों पायरिया, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। तेरहवां क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश कौन सा है? विश्व का सबसे बड़े सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश कौन सा है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा चीन, यानी कि ए सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कुरकुरे के पैकेट में आ, कौन सी गैस भरी जाती है? कुरकुरे के पैकेट में कौन सी गैस भरी जाती है? सही आंसर रहेगा नाइट्रोजन। फोर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर ए रहेगा। भारत में डाक सूचकांक प्रणाली पिन कोड प्रणाली का शुभारंभ किस वर्ष हुआ था? 1972 में। राइट आंसर सी रहेगा। दोस्तों, जिंदा पीर किसे कहा जाता है? सोलवा क्वेश्चन, जिंदा पीर किसे कहा जाता है? सही आंसर रहेगा औरंगजेब, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध किस किनके बीच हुआ था? तराइन का प्रथम युद्ध किनके बीच हुआ था?
क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? पृथ्वीराज चौहान और राणा सांगा के बीच, यानी कि 17 क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। सॉरी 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 सॉरी, गलत हो गया है, ये होता पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच। बी ऑप्शन नहीं दोस्तों, राइट आंसर ये रहेगा, तो प्लीज़ इसको दोबारा से ध्यान रखिएगा भाई, ये बी ऑप्शन नहीं होगा, फिर से रिपीट कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 18 है, किस गुप्त शासक ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? सही आंसर रहेगा कुमार गुप्त, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, किस मुगल शासक ने सिख गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा औरंगजेब, यानी कि उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, मसालों की रानी किसे कहा जाता है? मसालों की रानी किसे कहा जाता है? राइट आंसर इज इलायची को, बी राइट आंसर रहेगा। कौन सा पक्षी सिर्फ बारिश का ही पानी पीता है? कौन सा पक्षी सिर्फ बारिश का ही पानी पीता है? तो राइट आंसर इज शुतुरमुर्ग, यानी कि इक्कीसवें का राइट आंसर ए हो जाएगा। किस देश को मिनी पंजाब के नाम से भी जाना जाता है? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कनाडा को, यानी कि ए सही आंसर रहेगा। तेईसवां क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आम, यानी कि ए सही आंसर रहेगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, काला गुलाब किस देश में पाया जाता है? काला गुलाब किस देश में पाया जाता है? चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तुर्की देश में, यानी कि D is the right answer. किस देश में आलू की खेती नहीं की जाती है? किस देश में आलू की खेती नहीं की जाती है? सही आंसर रहेगा बेनिया देश में। पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा।
छब्बीसवां क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद देसी रियासतों के एकीकरण का उत्तरदायित्व किससे दिया गया था? सही आंसर रहेगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। अब यहाँ पर 26 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, सबसे पहले अपना स्कोर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। भारत का प्रथम वायसराय कौन था, ये आप लोगों के लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। प्यारे दोस्तों, Only Top Study App नहीं Download किया है, इसको फटाफट Download करिए। यहाँ पर टेस्ट सीरीज आपको मिलती है सबसे कम प्राइस में, ओनली थर्टी नाइन रुपीज़ में, और सभी एग्जाम्स के लिए ये टेस्ट सीरीज महत्वपूर्ण होती है, तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा ऐप पर विजिट करके। मास्टर PDF नहीं ली है, वन सेवेंटी रुपीज़ की है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और इस नंबर पर बार कोड मिल जाएगा, Message करके बार कोड से भी पेमेंट कर सकते हैं। मास्टर PDF में सारे सब्जेक्ट रहेंगे, लाइफ टाइम तक आपके पास ये वीडियो रहने वाली है, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक मैंने बता ही दिया पहले ही। सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।